चलो फटाफट आंखें बंद करके थोड़ा सा लंबा सोचो और मुझे उस फिल्म का नाम बताओ जिसकी एंडिंग ने आपको हिला के रख दिया। ऐसा क्लाइमेक्स जो आपकी यादों में एकदम ताजा ताजा है, फ्रेश, सीन बाय सीन सब कुछ याद हो गया। अब मेरा चैलेंज है, आज जो फिल्म मैं आपको बताने जा रही हूँ वो आपकी एंडिंग से सौ गुना ज्यादा डरावनी और भयानक निकलेगी। शर्त लगा लो पूरे पचास साल याद रखोगे इसको कम से कम। अगर हम और आप तब तक जिंदा बचे तो इस बारे में बात जरूर करेंगे। कहानी शुरू होती है एक पुलिस स्टेशन से, जहाँ पे कुछ टाइम पहले एक गोली चलने की आवाज आती है और वहां मौजूद हर इंसान हिल जाता है। जब दरवाजा खुलता है तो अंदर पड़ी मिलती है एक लाश, खून में पूरी तरह लिपटी हुई एक डेड बॉडी। हैरान करने वाली बात, नॉर्मल केसेस की तरह यहाँ मरने वाला कोई चोर, डाकू या क्रिमिनल नहीं है, बल्कि खुद एक पुलिस इंस्पेक्टर है जिसके शरीर से गोली आर पार हो चुकी है। किसी ने बहुत नजदीक से उस पर निशाना लगाया है, गलती से भी इसको जीने का दूसरा मौका नहीं मिलना चाहिए। लेकिन उससे भी ज्यादा डरावनी बात जो आपके दिमाग को पूरी तरह फाड़ के रख देगी वो ये कि कुछ मिनट बाद इसी पुलिस स्टेशन के उसी दरवाजे से सेम टू सेम वही शक्ल वाला एक दूसरा पुलिस ऑफिसर एंट्री मारता है और लाश के बगल में जाके खड़ा हो जाता है। मरा हुआ नहीं, हंड्रेड परसेंट जिंदा, एकदम फिट एंड फाइन। क्या सोच रहे हैं, भूत प्रेत का चक्कर है, आत्मा शरीर से मिलने वापस आई है? ना जी, यहाँ पे मामला फैमिली का है। एक जुड़वा भाई मर गया तो दूसरा उसकी जान लेने वाले कातिल की तलाश करने आया है। मर्डर केस को सुलझाना पड़ेगा ना सर। यहाँ से शुरू होता है फिल्म में खतरनाक टाइप का इन्वेस्टिगेशन, लेकिन रिजल्ट जब धीरे धीरे बाहर आते हैं तो जिस पुलिस वाले को हम कुछ टाइम पहले हीरो समझ रहे थे वो इस केस का सबसे बड़ा विलन साबित होता है, क्योंकि ये सिर्फ कपड़े पुलिस के पहनता था लेकिन काम एकदम राक्षस वाले थे इसके। शराब पीने की गंदी आदत, मारपीट पे जीरो कंट्रोल, किसी पे भी गुस्सा निकालना, पैसे की वसूली और तो और लड़कियों से छेड़छाड़। और सबसे शॉकिंग चीज, ये दोनों जुड़वा भाई कोई राम श्याम टाइप के नहीं थे, बल्कि खुद एक दूसरे की जान के सबसे बड़े दुश्मन हुआ करते थे। क्या सोच रहे हो आप, इतना घटिया इंसान था तो शायद किसी ने पुलिस स्टेशन में घुसकर इससे पुराना बदला लिया होगा, जैसी करनी वैसी भरनी। बट दोस्त, फिल्म की कहानी उतनी सिंपल और इजी है नहीं जितनी बाहर से आपको लग रही है। यही जादू है इस फिल्म का, ये धोखेबाजी में सबसे बड़ी चैंपियन है। जो आंखों के सामने चल रहा है वो सच नहीं है और जो सच है वो एंडिंग से पहले आपकी आंखों को दिखेगा ही नहीं। एक एक सीन बिल्कुल अनप्रिडिक्टेबल है, इसके जैसा दूसरा आपने कुछ भी आज तक देखा नहीं होगा, इसीलिए कहानी कैसे खत्म होगी आप गैस नहीं कर पाओगे। अच्छा, बचपन से हम लोग पुलिस केसेस के बारे में जब सुनते थे या फिर न्यूज़पेपर में पढ़ते थे तो एक बार ख्याल तो जरूर आया होगा ना, काश यार मैं भी किसी पुलिस इन्वेस्टिगेशन का पार्ट बन सकता रियल लाइफ में। आपकी विश पूरी हो गई सर। ये सिर्फ एक नॉर्मल फिल्म नहीं है, जब क्लाइमेक्स देखोगे ना तो इसके निशान आपकी रियल लाइफ में पड़ेंगे, ऐसी चोट लगेगी ना दिमाग पे कि जिंदगी भर याद रखोगे। प्लस जो एक्टिंग हुई है ना इस फिल्म में वो एकदम गॉड लेवल की है बॉस। एक ही एक्टर दो कैरेक्टर्स प्ले करेगा और आपको लगेगा दो इंसान है, परफेक्शन। चलो भाई बहुत बात हो गई, अब आपका ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा फिल्म का नाम बताती हूँ। iratta. इसको देखने के लिए आपको थिएटर जाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, घर बैठे बैठे फिल्म आप तक पहुंच जाएगी। netflix का बटन दबाना है और दो घंटे के लिए सब कुछ भूल जाना है। वादा है मेरा, जब ये फिल्म खत्म होगी ना आप वापस आओगे मेरे इस वीडियो पे thank you वाला कमेंट लिखने, खुद को रोक नहीं पाओगे, चैलेंज है सर। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.